हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम इमरान है और आप देख रहे हैं Eminent Arts Academy, जिसमें हम sixth class NCERT text books honeysuckle की सेकंड पोएम को रीड करेंगे और उसको एनालाइज करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दे। इससे ये होगा कि फ्यूचर में मैं कभी भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का लेक्चर, जिसका नाम है The kite. आपने कभी ना कभी ज़िंदगी में तो काइट ज़रूर उड़ाई होगी और ये सभी की फेवरेट होती है, ना सिर्फ बच्चों की, बड़े भी इसको उड़ाने में काफ़ी आनंद लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। All of us like to fly kites. हम सभी को काइट यानी पतंग उड़ाना पसंद है। Have you ever tried one have you ever tried to fly one? क्या कभी आपने कोई यानी कि काइट को उड़ाने की कोशिश करी, कभी ट्राई किया? Read this poem about a kite. इस पोएम को पढ़ो जो कि काइट के बारे में है। एज इट फ्लाइज, और जैसे ये उड़ती है, इन द स्काई, आसमान में, कि ये आसमान में कैसे उड़ती है और काइट क्या होती है उसके बारे में थोड़ी सी डिटेल में बताया गया है इस, इस पोएम में। तो students, how bright on the blue is a kite when it's new. How bright, कितनी चमकीली होती है, कितनी शानदार होती है, चमकदार होती है। On the blue, blue means यहाँ पे स्काई है, तो ऑन द ब्लू मीन्स के स्काई में कितनी शान, कितनी चमकदार लगती है जब वो स्काई में होती है, आसमान में होती है। इज अ काइट, वो काइट होती है। व्हेन इट्स न्यू, जब वो नई होती है तो कितनी शानदार और चमकदार लगती है। With a dive and a dip it snaps its tail. With a dive, dive होता है गोता मारना, जैसे कि एक गोताखोर जो होता है पानी के अंदर गोते मारता है। तो यहाँ पे जो पतंग है उसके बारे में बोला है, काइट के बारे में बोला है, वो किस प्रकार जैसे कि एक गोताखोर पानी में गोते लगाता है, कूदता है, डाइव मारता है और डीप डिप यानी कि डूब जाता है, अंदर तक जाता है, उसी तरीके से काइट को भी देखोगे आसमान में ये गोते सी मारती हुई दिखती है कि ऊपर से नीचे की तरफ आती है और it snaps its tail. Snaps जो होता है साउंड होता है, cracking sound. Cracking sound means कुछ टूटने जैसी आवाज़। देखते हो उसकी जो टेल होती है, जो पूंछ होती है, वो जब हवा में नीचे या ऊपर की तरफ जाती है तो किस तरीके से आवाज़ करती है, सड़ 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 सड़। तो इस तरीके की जो आवाज़, टूटने की जो आवाज़ होती है, उस आवाज़ को बोलते हैं स्नैप्स। और वो स्नैप्स किसको करती है? इट्स टेल, अपनी पूंछ को, जो पतंग की पूंछ होती है। Then soar like a ship, then soars like a ship with with only a sail.
As over tides of wind it rides, देखो soar like a ship, soar का मतलब होता है ऊंचा उठना। पहले आप देख लो कि शिप, देखो ड्राइंग थोड़ी सी मेरी सही नहीं है, एक शिप में बना रहा हूँ, मान लो ये एक शिप टाइप का है, मान लो, असल में लग नहीं रहा। तो जब कोई टाइड्स आती है, टाइड्स, टाइड्स जो होती है वो क्या होती है, लहरें होती है, ऊंची ऊंची लहरें, ठीक है। जब कोई लहरें आती है तो शिप क्या करती है, अपवर्ड्स यानी ऊपर की तरफ शोर होने लगती है। शोर यानी ऊपर की तरफ उठती है। कौन, क्या, शिप। तो शिप जब इस तरीके से ऊपर की ओर उठती है उसको बोलते हैं शोर लाइक अ शिप। तो यहाँ पे पतंग के लिए ये बात बोली गई है कि पतंग किस तरीके से ऊपर की तरफ बढ़ती है विद ओनली अ सेल, ठीक है, ओनली अ सेल। ये जो सेल वर्ड है ये असल में जब पहले के जो जहाज़ होते थे, देखोगे आप उसके ऊपर कपड़े ऐसे बंधे होते थे, ठीक है। ये जो कपड़े बंधे होते थे कैनवस की तरह, ये क्या करते थे, हवा के प्रेशर से नाव को आगे खींच के ले जाते थे। तो ये नाव को आगे खींचने का काम करते थे ये सेल, ठीक है, कि हवा की वजह से क्या होता था, ये बहुत ही ज़्यादा आगे की तरफ बढ़ते थे, आगे की तरफ रन करते थे। और इसी को, इसी सिचुएशन को, इसी एक्शन को जो पोएट है उन्होंने जो काइट है उसके रेफरेंस में बताया कि काइट भी देखो ऐसा ही करती है, जब बिल्कुल शिप की तरह करती है कि हवा लगते ही आगे की तरफ ऊपर की तरफ बढ़ती है, उसी तरीके से काइट भी सेम इस आगे की तरफ जब हवा आती है चलती है तो आगे की तरफ बढ़ती है। तो ये कुछ इस तरीके से समझाने की कोशिश करी है शिप के एग्जाम्पल लेके। As over rides of wind its rides, as over tide, जैसे कि टाइड के ऊपर एक शिप होती है, वो ये वो बात कही गई। क्लाइम्स टू द क्रेस्ट, और ये क्लाइंब कर जाती है क्रेस्ट, क्रेस्ट यानी कि एकदम चोटी पर, ऊंचाई पर एकदम चली जाती है। Of a gust and pulls, जैसे ही हवा के कोई झोंके आते हैं, जैसे ही इसे खींचते हैं, पुल्स करते हैं, तो ये बिल्कुल क्रेस्ट पे यानी कि ऊंचाई के ऊपर चली जाती है। Then seems to rest as wind falls, और बिल्कुल ऐसा लगता है कभी कभार कि ये बिल्कुल रेस्ट में आ गई है। कब आती है? जब विंड फॉल्स यानी कि हवा चलनी बंद हो जाती है, कम हो जाती है, विंड यानी वो जो हवा होती है वो बंद हो जाती है, तब ये एकदम कैसी लगती है, जैसे कि रेस्ट में हो। When string goes slack you wind it back, जब स्ट्रिंग, स्ट्रिंग कहते हैं धागे को जिसमें मांझा कह सकते हैं, जब हम पतंग का जो मांझा यूज़ करते हैं वो स्ट्रिंग्स होती है। गो स्लैक, जब वो ढीली पड़ने लगती है, यू विंड इट बैक, तो आप जल्दी से उसे खींचते हैं।
And run until a new breeze blows, और आप भागते भी हैं जब तक कि बिल्कुल हवा सी ना चल जाए, उसमें हवा ना भर जाए और वो जो पतंग है वो वापस ऊपर ना आ जाए, तब तक आप भागते भी हैं। And its wing fill and it goes up, जब तक भागते हैं जब तक उसके विंग्स जो पंख होते हैं उनमें हवा भर ना जाए और वो ऊपर की ओर ना आ जाए, तब तक उसको उड़ाने की कोशिश करते हैं। How bright a blue is a kite when it's new, how sorry how bright on the blue it's a kite when it's new. कितनी ब्राइट होती है जब वो आसमान में होती है वो kite, जब वो नई होती है। बट अ रैगड थिंग, पर एक परेशानी है, एक ख़राब बात है इसमें। You never will see when it flaps on a string in the top of tree. जब आप इसको नहीं देख पाओगे, आपको नहीं मिलेगी, जब इसके जो फ्लैप्स हो जाते फ्लैप हो जाते हैं ऑन स्ट्रिंग, फ्लैप्स यानी फड़फड़ा जाती है, और फ्लैप का मतलब तो फड़फड़ाना ही होता है, लेकिन ये इस तरीके से एक आप कह लो जो इसकी जो स्ट्रिंग होती है वो फंस जाती है, स्ट्रिंग यानी मांझा फंस जाएगा in the top of tree, tree के टॉप में, तो क्या होता है कि ये आपको वापस नहीं दिखेगी, यानी कि बिल्कुल आप लूज़ कर दोगे उसे, खो दोगे, क्योंकि जब पेड़ में फंस जाती है kite तो आप देखते हो कि हम उसे खींचते हैं तो टूट जाती है, लेकिन वो kite वापस नहीं आती। तो ये इसकी रैगड थिंग है, रैगड थिंग यानी कि एक अच्छी बात नहीं है। और इस पोएम के जो राइटर हैं उनका नाम है बेर Harry Behn, इनकी ये पोएम है। तो बच्चों ये आपको कैसी पोएम लगी कमेंट में ज़रूर बताना, और अगर समझ में आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें।